आज के इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं 5Paisa ब्रोकर को Zerodha के साथ। तो Zerodha वही ब्रोकर है जो तकरीबन नौ साल पहले जिसकी बदौलत मुझे ट्रेड ट्रेडिंग के बारे में पता चला था, इस सेगमेंट में मैं आया था। तो 5Paisa एक हरमन प्यारा ब्रोकर है, जितने भी नए लोग इसमें आते हैं कहीं ना कहीं 5Paisa के बारे में उन सभी को पता होता है, क्योंकि उनका इंटरफेस काफ़ी सिंपल है और काफ़ी उन्होंने सिंपल इंटरफेस की वजह से जो नए लोग हैं वो ज़्यादा इनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। तो यहाँ पे बात करने वाले हैं क्या सच में 5Paisa हमारे लिए एक अच्छा ऑप्शन है, या फिर जो Zerodha नंबर वन जो अभी डिस्काउंट ब्रोकर की कैटेगरी में आता है सबसे टॉप है Zerodha है, या फिर ये आपके लिए बेटर रहने वाला, प्लस दोनों में से सस्ता आपके लिए कौन सा पड़ने वाला है। तो सबसे पहले 5Paisa और Zerodha कंपेरिजन में स्टार्ट करते हैं। नंबर वन पॉइंट से हम अकाउंट ओपनिंग से बात कर लेते हैं। जो 5Paisa में अगर आप अकाउंट ओपन करते हो तो भाई पैसा आपको कोई भी नहीं लगता, फ्री में अकाउंट ओपन होता है। वहीं पे अगर Zerodha में अकाउंट ओपनिंग करते हो तो Zerodha में आपको देने पड़ते हैं दो सौ रुपये प्लस अगर कमोडिटी में जैसे कि गोल्ड सिल्वर में ट्रेडिंग करना चाहते हो तो आपको सौ रुपये और देने पड़ेंगे, यानी टोटल आपको देने पड़ेंगे तीन सौ रुपये। और ये वन टाइम है, बार बार नहीं है, लेकिन 5Paisa में बिल्कुल फ्री है। अब यहाँ पे बात आ जाती है दूसरा A M C. A M C क्या होता है? Account maintenance charge, annual maintenance charge, जो कि आपको पहले साल तो फ्री है दोनों में, फर्स्ट ईयर के बाद आपको जो पे करना पड़ता है, तो अप्रॉक्सीमेट अगर आपकी अच्छी खासी होल्डिंग रखते हो दो लाख से ऊपर की, तो हम मैं ये कंसिडर करके चल रहा हूँ कि आपने दोनों अकाउंट्स में दो दो लाख से ऊपर की वैल्यू रख रहे हो, तो यहाँ पे तकरीबन थ्री हंड्रेड ही आपसे ये लेने वाला है। और अप्रॉक्सीमेट जो Zerodha भी आपसे कितना थ्री हंड्रेड के आसपास ये आपसे ए एम सी लेने वाला, दोनों इस चीज़ में बराबर, प्लस अठारह परसेंट की जी एस टी लग जाएगी। ओके, ए एम सी हो गया, अकाउंट ओपनिंग हो गया। अब यहाँ पे देखिए, अब इंपॉर्टेंट चीज़ आती है brokerage charges की। नंबर तीन पे हम बात करेंगे ब्रोकरेज, क्योंकि देखिए ब्रोकरेज एक ऐसी चीज़ है कि अगर आप अच्छी खासी ट्रेडिंग करते हो तो अगर गलत ब्रोकरेज प्लान ले लिया तो कई बार क्या होता है, जो आपने प्रॉफिट कमाया होता है वो तो ब्रोकरेज में ही निकल जाती है, है ना। बहुत बार हमने कमेंट्स में भी देखा कि महीने का भाई हमने बीस हज़ार ट्रेडिंग से कमाया, लेकिन पता चला कि पंद्रह हज़ार तो ब्रोकरेज ही निकल गई। कई बार प्रॉफिट के बराबर ब्रोकरेज चली जाती है। तो ब्रोकरेज प्लान को ध्यान से सिलेक्ट करना पड़ता है, अदरवाइज़ यहाँ पे लॉसेज आपके काफ़ी ज़्यादा हो जाएंगे। मैं आपको एग्जांपल से भी इसमें समझाने की कोशिश करूँगा। 5Paisa की तरफ अगर चलते हैं तो 5Paisa देखिए तीन तरह के आपको अकाउंट्स प्रोवाइड करता है। तीन तरह के अकाउंट्स में क्या है, एक आपका रेगुलर अकाउंट है, एक आपका पावर इन्वेस्टर है, पीआई लिखेंगे पावर इन्वेस्टर, और एक है यूटी अल्ट्रा ट्रेडर। अब देखिए जो अल्ट्रा ट्रेडर भाई, इसमें तो आपको बारह सौ रुपये, ग्यारह सौ निन्यानवे रुपये, बारह सौ हर महीने पे करने हैं। मुझे नहीं लगता कि मेरी वो ऑडियंस है जो ये पे करने वाली है। पावर इन्वेस्टर की बात करूँ तो भाई छः सौ रुपये पर मंथ, और ये भी लोग नहीं पे करेंगे, लोग जाएंगे, ये जो कि ज़ीरो है। भाई अगर पीआई में या यूटी में जाते हो तो, तो Zerodha से काफ़ी महंगा बैठने ही वाला है। लेकिन अगर फ्री वाले की हम सिर्फ बात करेंगे जिसमें अकाउंट ओपनिंग और जो सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, तो इसमें देखिए आपको ट्रेड्स क्या मिलती हैं। फ्री ट्रेड आपको इसमें कुछ भी नहीं मिलेगा भाई, जो भी मिलेगा पैसे वाला ही मिलने वाला है 5Paisa में। इक्विटी सेगमेंट में किसी भी कैटेगरी में आप ट्रेड करते हो तो इक्विटीज़ के लिए आपको रुपीज़ ट्वेंटी लगने वाला है पर ऑर्डर, यानी कि बाय करा और सेल करा तो बीस प्लस बीस कितने हो गए, चालीस रुपये की ब्रोकरेज लगेगी एक ट्रेड को एग्जीक्यूट करने में। ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हो, फ्यूचर्स में काम करते हो, ऑप्शंस में काम करते हो, सेम यहाँ पे भी रुपीज़ ट्वेंटी पर ऑर्डर फिक्स लगने वाले, यानी बीस बाय के ऊपर और बीस सेल के ऊपर, तो कितना हो गया भाई चालीस रुपये उसमें भी लगने वाले हैं।
डीपी ट्रांजैक्शन चार्जेस तो साढ़े बारह रुपये मतलब पंद्रह रुपये एवरेज मान करके चलिए इसको, क्योंकि हम ज़्यादा कंसिडर नहीं करेंगे, सिर्फ डिलीवरी ट्रेड्स में लगता है। तो ये इनका ब्रोकरेज का सिस्टम है। अब देखिए जो नए लोग होते हैं वो क्या करते हैं कई बार कि अभी बाय किया, दो तीन घंटे में देखते हैं कि बीस तीस रुपये का प्रॉफिट है, उसको बेच दिया भाई, वो थोड़ा सा प्रॉफिट उसको बेच दिया। भाई कम से कम चालीस रुपये का प्रॉफिट होगा ना तभी जाके आप ब्रोकरेज को कवर कर पाओगे। तो क्या लगता है ब्रोकरेज के बिना कोई और चार्ज नहीं लगता? भाई ब्रोकरेज के बिना भी यहाँ पे चार्जेस आपको लगते हैं। एस टी टी चार्ज हो गया जो कि आपको कितना लगेगा, जीरो पॉइंट दस परसेंट लगेगा। बाय करोगे तो भी, सेल करोगे तो भी, अगर डिलीवरी ट्रेडिंग कर रहे हो तो डीपी चार्ज लगेगा अगर डिलीवरी ट्रेडिंग कर रहे हो तो, ठीक है। इसके अलावा आ, मतलब एक्सचेंज ट्रांजैक्शन चार्जेस आपको पे करने पड़ेंगे, सेबी चार्जेस हैं, स्टैम्प ड्यूटी के चार्जेस हैं, मतलब छोटे मोटे चार्जेस हैं। एक इंपॉर्टेंट चार्ज आ जाता है जीएसटी का जो कि अठारह परसेंट है। ये जो भी आपकी ब्रोकरेज वगैरह बनती है, सेबी का चार्जेस सारा कुछ निकालने के बाद उसका अठारह परसेंट बन करके जीएसटी लगता है। और जो एसटीटी चार्ज है अगर आप इंट्राडे करते हो तो zero point zero two five percent लगेगा, वो भी सिर्फ सेल साइड में लगेगा। तो यहाँ से लेकर के एसटीटी चार्ज ये जितना भी हमने बात करा स्टैट्यूटरी एंड रेगुलेटरी चार्जेस, भाई ये Zerodha में भी सेम लगने वाला है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है जो कि हमने ब्रोकरेज की बात करी है, बात करते हैं Zerodha में ब्रोकरेज क्या लगने वाला है, जिससे अभी आपकी जो उंगलियां हैं दांतों तले आ जाएंगी। देखिए ब्रोकरेज में अगर Zerodha में डिलीवरी ट्रेडिंग करते हो, डिलीवरी ट्रेडिंग का मतलब क्या होता है, आज खरीद के इसको होल्ड करेंगे दस दिन बीस दिन एक साल दो साल जब तक भी के भी चाहे होल्ड करते हैं, तो भाई Zerodha आपसे कितना लेता है फ्री, कोई भी नहीं लेता ब्रोकरेज, कुछ भी नहीं लेता है। जो भी है आप जितना मर्जी करो बिल्कुल फ्री है Zerodha में। सिर्फ आपको जो ये रेगुलेटरी के चार्जेस है वो तो सभी में आपको पे करने पड़ेंगे, सिर्फ वही लगेगा। अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हो, आज खरीद करके आज ही बेच दिया, तो इसमें आपको क्या मिलता है, zero point zero three percent और rupees twenty whichever is lower. यानी कि अगर छोटा मोटा ट्रेड है भाई तो सिर्फ जीरो पॉइंट जीरो थ्री तीन परसेंट ही चार्ज लगेगा, चार पाँच रुपये भी बन सकते हैं। अगर बहुत बड़ी ट्रेड ले रहे हो, मान लो लाखों की ले रहे हो, तो भी बीस रुपये मैक्सिमम लगेंगे एक ऑर्डर के ऊपर, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा। ओके, अगर आप डेरिवेटिव्स मार्केट में फ्यूचर एंड ऑप्शंस में काम करते हो, मान लो अगर फ्यूचर्स में आप ट्रेडिंग करते हो तो उसमें भी zero point zero three percent और rupees twenty whichever is lower, जो भी दोनों में से कम होगा वही लगेगा। अगर ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हो तो ऑप्शंस में क्या है, ऑप्शंस में इसका भी सेम ही है, रुपीज़ ट्वेंटी है पर ऑर्डर फिक्स्ड है, यानी कि बीस रुपये बाय बीस रुपये सेल के ऊपर। और ये लॉट के ऊपर डिपेंड नहीं करता, लॉट जितने मर्जी हो ये ऑर्डर के हिसाब से आपसे चार्ज लेगा। तो सारी कुल मिलाकर अगर देखें तो भाई Zerodha तो कहीं ज़्यादा, कई गुना ज़्यादा सस्ता बैठने वाला है 5Paisa से। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिए, क्योंकि स्पेशली अगर आप नए हो तो आपको ब्रोकरेज काफ़ी पे करनी पड़ेगी 5Paisa में। अदरवाइज़ ब्रोकरेज कम करना चाहते हो तो भाई फिर आप अल्ट्रा ट्रेडर पैक में चले जाओ, जिसमें बारह सौ हर महीने देना ही देना है 5Paisa को। तो ये ऑप्शन आपके पास है कि दोनों में से आपके लिए कौन सा बेटर रहने वाला है। अदरवाइज़ Zerodha में एक बार वन टाइम में फ़ीस तो ज़रूर दे रहे हो तीन सौ की अकाउंट ओपनिंग के लिए, लेकिन उसके बाद में जो चार्जेस हैं वो आपकी जेब के ऊपर भारी नहीं पड़ेंगी, बल्कि आपको जेब को भरने में मदद करेंगी। और 5Paisa की वहीं पे बात करूँ तो यहाँ पे ब्रोकरेज आप काफ़ी ज़्यादा पे कर रहे होगे। अलग अलग इन्होंने प्लान्स तो निकाल दिए, चलो ठीक है, लेकिन उनके जो सब्सक्रिप्शन पैकेज हैं वो काफ़ी महंगे पड़ जाते हैं। उसके अलावा एक 5Paisa में आपको एक ऑप्शन ये मिल जाती है कि अगर आप यंग इन्वेस्टर हो, जो यंग हैं जिनकी एज 18 से लेकर के 23 साल के बीच में है, सिर्फ 18 से 23, और ये वेरीफाई होगा, ऐसा नहीं कि जो ऐसे डाल दोगे, तो उसमें क्या है कि इंट्राडे की ब्रोकरेज वगैरह जो भी अकाउंट ओपनिंग चार्जेस AMC है वो सारा कुछ क्या आप यहाँ पे ज़ीरो है। लेकिन कंडीशन ये है कि अगर आपकी एज 18 से 23 है, यानी कि अगर छोटी एज में आप कर रहे हो, जैसे ही 24 को ही हो जाओगे, सारे के सारे चार्जेस आपके ऊपर बैठने वाले हैं। तो ये सिर्फ उन्हीं के लिए फ़ायदा है। उसके बाद में है अगर आपका पहले से अकाउंट खुला हुआ है और अगर आप आपकी वाइफ या हस्बैंड है तो उनके लिए भी है कि ब्रोकरेज यहाँ पे दस रुपये की लग जाएगी, अकाउंट ओपनिंग फ्री है, कमीशन यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा म्यूचुअल फंड्स वगैरह में करते हो तो। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे देख करके फिर भी जो आपको ज़्यादा मुझे बेटर वो Zerodha लग रहा है। बाकी अगर आपने कभी कभार करना है, इंटरफेस आपको ज़रूर 5Paisa का ही पसंद है तो आप 5Paisa में भी खोल सकते हो। जैसे कि मैंने बोला कि आज भी मेरा 5Paisa का अकाउंट एक्टिव है, उसको मैं कभी ना कभी उसको यूज़ कर लेता हूँ छोटी मोटी ट्रेड्स को लेने के लिए। तो क्योंकि वो स्टार्टिंग ही मैंने 5Paisa से मैंने भी करी थी, लेकिन बाद में Zerodha को ज़्यादा यूज़ करना स्टार्ट कर दिया, एंजल वन को यूज़ करना स्टार्ट कर दिया, अपस्टॉक्स को यूज़ करना स्टार्ट कर दिया। तो ये जो टॉप के ब्रोकर्स हैं उनके साथ तो चलता ही चलता है, साथ में मैंने 5Paisa को भी रखा हुआ है। अब डिसीजन आपका है कि आपने किसके साथ जाना है। और अगर आप पहले से कोई ब्रोकर यूज़ कर रहे हो, स्पेशली 5Paisa, तो प्लीज़ आपका जो एक्सपीरियंस है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं, ताकि जो हमारे दूसरे व्यूअर्स हैं उनको इसके बारे में पता चल सके, उनको कुछ ना कुछ हेल्प मिल सके। अगर आप Zerodha के साथ हो तो उसका एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें, और आपके हिसाब से दोनों में से कौन सा बेटर है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं, ताकि लोग सही ब्रोकर के साथ अपना अकाउंट ओपन कर सके और जो आपको उनका ट्रेडिंग एक्सपीरियंस है वो अच्छा बन सके। तो लास्ट में एक चीज़ और आपको बोलना चाहता हूँ, ये जो वीडियो सिर्फ इन्फॉर्मेशन और एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। I hope कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए। कोई डाउट क्वेश्चन बचता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और एजुकेशन इन्फॉर्मेशन वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।